हम बात करते हैं इस फिल्म के इकोनॉमिक्स की। इस फिल्म के बनने में, प्रमोट होने में एंड रिलीज होने में अप्रॉक्सीमेटली 75 करोड़ रुपीस utv के लग गए हैं। 75 crore rupees is the complete और total investment in this film, जिसमें से करीब 35 करोड़ रुपए सैटेलाइट राइट्स प्री सेल के आ गए हैं, यानी बिफोर रिलीज सेल हो गए थे सैटेलाइट राइट्स एंड उनसे करीब 35 करोड़ रुपए आ गए। अप्रॉक्सीमेटली 5 करोड़ रुपीस आए होंगे म्यूजिक से, यानी 35 प्लस 5 40, 75 में से 40 करोड़ की रिकवरी तो इस प्रकार हो गई। बचे 35 करोड़ ऑफ रुपीस। utv ने ऑलमोस्ट ऑल इंडिया के rights with the exception of Delhi UP, East Punjab and half of Mumbai circuit. Mumbai circuit में से गुजरात और सौराष्ट्र के राइट्स उन्होंने बेच दिए, बट बाकी यानी Mumbai city and suburbs, Thane district and Maharashtra, इन सब के राइट्स utv के पास थे, not to forget the overseas rights. तो इन टेरिटरीज के राइट्स utv के पास थे, बाकी Indian टेरिटरीज के जो राइट्स बेचे उससे रिकवरी हो गई करीब 24-25 करोड़ रुपए की, तो बचे सिर्फ 10 करोड़ रुपए। We are talking in the hands of the producers. Distributors की बात हम बाद में करेंगे, जिन डिस्ट्रीब्यूटर्स ने इस फिल्म के राइट्स खरीदे। तो utv and the other producers यानी संजय लीला भंसाली एंड shabina khan, इनको अब रिकवर करना सिर्फ करीब 10 करोड़ बाकी था on the day of release. अब आप सोच ही सकते हैं, अंदाजा लगा ही सकते हैं, अगर first weekend is as high as 48 crore, और क्योंकि single screen cinemas have supported this film fabulously well, इसलिए हम डिस्ट्रीब्यूटर शेयर ना 50%, not even 55%, 60%, but we should catch the distributor share at about 65%। तो डिस्ट्रीब्यूटर शेयर फर्स्ट Weekend का, फर्स्ट 3 डेज का ही करीब 30-31 करोड़ हो जाता है। एंड ओवरसीज में भी इस फिल्म ने अच्छा परफॉर्म किया है। तो अगर इंडिया प्लस ओवरसीज के फर्स्ट Weekend के डिस्ट्रीब्यूटर शेयर को हम कंसिडर करते हैं, 34 और 35 crore has been already recovered. कहने का मतलब है अगर UTV motion pictures would have been the all world distributors and अगर वो अलग-अलग सर्किट्स के राइट्स डिस्ट्रीब्यूटर्स को नहीं बेचते तो उनका प्रॉफिट आज से यानी fourth day from the day of release आज से ही शुरू हो जाता है। तो ये तो हुई प्रोड्यूसर्स की बात। अभी भी क्योंकि Mumbai city suburbs, Thane district and Maharashtra plus Delhi UP, East Punjab और ओवरसीज के राइट्स utv के पास है, तो उन्हें दूसरे सर्किट्स में से ओवरफ्लो मिले या ना मिले, इन टेरिटरीज में से ही इतना बेशुमार Business होगा that they will be actually minting money. अब आते हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स की तरफ। अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूटर्स ने अलग-अलग प्राइसेस में अलग-अलग सर्किट्स के राइट्स खरीदे हैं। एंड जैसा मैंने पहले भी कहा, फर्स्ट डे ऐसे लगा था कि मैसूर टेरिटरी के डिस्ट्रीब्यूटर का शायद नुकसान होगा, मगर सेकंड एंड थर्ड डे के कलेक्शन से ये साफ जाहिर होता है कि Mysore circuit will not lose. And दूसरे सर्किट्स में तो Collections इतने अच्छे हैं कि जिन डिस्ट्रीब्यूटर्स ने अच्छी तगड़ी प्राइस दे के भी इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स खरीदे हैं, उनकी भी कमाई डेफिनेट है।
मिसाल के तौर पर राजस्थान, राजस्थान सर्किट के राइट्स इस फिल्म के 3 करोड़ रुपए में मिस्टर अरुण मेहरा ने खरीदे थे। अब 3 करोड़ रुपए is a very very big price, लेकिन फर्स्ट डे के कलेक्शन 1 करोड़ रुपए अगर हो तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 3 crore seems to be a very normal price. और इसी तरह हर डिस्ट्रीब्यूटर जिन्होंने भी ये फिल्म खरीदी है उनकी कमाई इस फिल्म में डेफिनेट है। कहने का मतलब है it's a win win situation for all concern and as far as the exhibitors are concerned, well वो तो भगवान का बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं, specially the single screen cinemas, because अक्सर ऐसा देखा गया है कि आजकल हमारे प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, राइटर्स मल्टीप्लेक्सेस और सिटी ऑडियंस के लिए फिल्म बनाते हैं। ये एक ऐसी फिल्म है जो सिटीज में भी चल रही है एंड छोटे सेंटर्स में भी चल रही है। ये एक ऐसी फिल्म है जो सिंगल स्क्रीन Cinemas में मल्टीप्लेक्सेस से ज्यादा चल रही है।